नमस्कार दोस्तों, कहावत है एक पंथ दो काज। आज रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान पर मोदी जी के दो रंग देखने मिले। एक रंग वो था जो प्रधानमंत्री मोदी जो बहुत सारी योजनाओं का लोकार्पण करने आए थे, सौगात देने आए थे, और एक वो मोदी थे जो भाजपा के ब्रांड एम्बेसडर मोदी हैं, जो फायर फाइटर मोदी हैं, जो कि बहुत गरजते बरसते वो मोदी थे। तो लोगों ने दो रंग देखा। पहले रंग में मोदी जी के साथ बगल में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी थे, राज्यपाल भी थे और बहुत सारे नेता थे। तो उसमें सौगात, विकास कार्यों की सौगात दी गई। उसके बाद मोदी जी ने जो है एक दूसरा रंग, जब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल चले गए तो उन्होंने 2023 के विधानसभा और 2024 के जो लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस पे हमला बोलना शुरू किया। मोदी ने शराबबंदी को मुद्दा बनाते हुए राज्य सरकार पे जमकर हमला बोला। इसके बाद उन्होंने यहाँ की सरकार को कांग्रेस के लिए एटीएम बताया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का पंजा विकास के रास्ते में दीवार बनकर खड़ा रहता है। प्रधानमंत्री ने इस दौरान छिहत्तर सौ करोड़ रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इसमें प्रमुख थे जबलपुर जगदलपुर राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना, रायपुर विशाखापट्टनम कॉरिडोर के छह लेन की आधारशिला, आयुष्मान भारत परियोजना के तहत आयुष्मान कार्ड का वितरण और अंतागढ़ से रायपुर के लिए नई ट्रेन की शुरुआत शामिल है। नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखा के अंतागढ़ रेलवे स्टेशन से पहली ट्रेन जो है वो रवाना की। बस्तर के इस इलाके को पहली बार ट्रेन मिली। तो सवाल यह है कि इस पूरे दौर में एक तरफ शिलान्यास का कार्यक्रम था, पर जो लोग कार्यकर्ता आए थे उसमें निश्चित रूप से वो शिलान्यास के कार्यक्रम के लिए नहीं आए थे, वो भाजपा के कार्यकर्ता थे जो जगह-जगह से आए थे और वो जिन मोदी जी को सुनने आए थे या जिस आ, बात को सुनने आए थे, वो माहौल जो है धीरे-धीरे खुद मोदी जी ने उसको चुनावी बनाते हुए छत्तीसगढ़ के बूढ़े जो बड़े मुद्दे थे उसमें से धान को लेकर राज्य सरकार पर भ्रम फैलाने का आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदेश में जो धान खरीदी होती है उसके लिए राशि केंद्र की सरकार देती है। तो चलिए प्रधानमंत्री मोदी क्या कहते हैं उन्हीं से सुन लेते हैं।
यहाँ की सरकार धान किसानों को गुमराह करने में जुटी है, जबकि केंद्र की भाजपा सरकार का प्रयास छत्तीसगढ़ के धान किसानों से ज्यादा से ज्यादा धान खरीदने का है। यहाँ धान की जितनी सरकारी खरीद होती है उसका 80% से ज्यादा भारत सरकार के हिस्से का होता है।
हमने ना सिर्फ धान को एमएसपी बढ़ाई है, बल्कि लाभार्थी किसानों की संख्या भी बढ़ाई है। भाजपा सरकार के प्रयासों की वजह से आज छत्तीसगढ़ धान की खरीद मामले में बहुत आगे निकल चुका है।
हालाँकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इसका जवाब दिया और पलटवार भी किया। तो भूपेश बघेल ने क्या कहा, सुनिए।
पहली बात यह है, जो अमित शाह जी झूठ बोले थे, धान खरीदी केंद्र सरकार के पैसे से होती है, आज मोदी जी फिर वही झूठ बोल के गए, जबकि सब जानते हैं कि राज्य सरकार धान खरीदी करती है, लोन लेती है, किसानों को पैसा देती है। अन्यथा ये घोषणा कर दे कि जैसे पंजाब में एफसीआई के माध्यम से खरीदी होती है धान की, उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ में एक एक दाना धान की खरीदी होगी। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा, छत्तीसगढ़ में समर्थन मूल्य में और राजीव गांधी किसान न्याय योजना मिलता है, बनारस में मिलता है क्या? ग्यारह सौ और बारह सौ रुपये में धान बेच रहे हैं। तो ये दूसरी झूठ। तो धान के बारे में झूठ बोला, आवास के बारे में झूठ।
अब धान को लेकर कांग्रेस के दूसरे नेता भी प्रधानमंत्री के बयान को आड़े हाथों ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर केंद्र सरकार छत्तीसगढ़ में धान खरीद रही है तो क्यों इसी दाम पर दूसरे राज्यों में धान खरीदी नहीं हो रही है। उन्होंने खास करके बनारस को भी कोट किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कांग्रेस ने यहाँ की माताओं और बहनों से छत्तीसगढ़ में धोखा किया है। आरोप है कि कमीशन के पैसे उगाए जाते थे, वो कांग्रेस पार्टी के खाते में जाते थे। इसी घोटाले के कारण यहाँ ढाई ढाई साल के मुख्यमंत्री वाला फार्मूला लागू नहीं हो पाया। कांग्रेस के लिए छत्तीसगढ़ एटीएम है। बीते तीन चार वर्षों में जो चुनाव देश में हुए उसकी जिम्मेदारी यहाँ के नेताओं को इसलिए दी जाती थी। यहाँ कोई विभाग काम ऐसा नहीं है जिसमें घोटाला नहीं है। Sand mafia, land mafia, coal mafia, ना जाने कैसे कैसे माफिया यहाँ फल फूल रहे हैं। 2024 को लेकर अभी से चिंता भाजपा जता रही है। इसके मद्देनजर तमाम भाजपा नेता 2023 के साथ ही 2024 की भी बात करते नजर आए और प्रधानमंत्री 9 साल की बात गिनाते रहे। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साइंस कॉलेज मैदान पर जनसभा के भाषण की शुरुआत छत्तीसगढ़ में की। प्रदेश के देवी देवताओं को याद करते हुए उन्होंने जय जोहार लोगों का अभिवादन किया। अपने संबोधन में कहा कि राज्य भाजपा ने बनाया और यहाँ के लोगों को भाजपा ही समझती है। उन्होंने लंबे समय बाद नक्सलवाद का जिक्र किया, उसे अब देश के 70 जिलों में सिमटने का दावा करते हुए खुद की पीठ थपथपाई। मोदी ने nitish kumar के बुलावे पे एकजुट हुए कुछ विपक्षी दलों को लेकर भी यहाँ आड़े हाथों लिया और कहा जो एक दल एक दूसरे को पानी पी पी कर गरियाते हैं वो मोदी के खिलाफ एकजुट हो रहे हैं। इस दौरान उन्होंने एक बार फिर खुद को ही महिमा मंडित करते हुए कहा कि मोदी भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई की गारंटी है। कहीं ना कहीं लगभग 30 मिनट के इस भाषण में यह लग रहा था कि भाजपा से ज़्यादा मोदी के पक्ष में माहौल बनाया जा रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि क्या अकेले मोदी के चेहरे पे चुनाव लड़कर भाजपा की नैया पार लग सकती है, क्योंकि अभी तक भाजपा राज्य में ये पत्ता नहीं खोल पाई है कि वो किसके चेहरे को बनाकर मैदान में उतरेगी। आज pm modi ने के सामने पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव और रमन सिंह ने भी भाषण दिया, लेकिन अलग से कोई चेहरा भाजपा का अभी तक तय नहीं कर पाई है। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि मोदी के चेहरे पे क्या राज्य की जनता विधानसभा चुनाव में वोट देगी, क्योंकि डबल इंजन की सरकार वाले दावों का हाल अभी हाल ही में दिख चुका है। जिस तरह प्रधानमंत्री के दौरे के बाद ओम माथुर को प्रदेश का चुनाव प्रभारी बनाने की घोषणा हुई, उससे प्रधानमंत्री के दौरे को चुनावी शंखनाद के रूप में देखा जा सकता है। तो आज भाजपा के लोग इस बात से उत्साहित हो सकते हैं कि तमाम इतनी बरसात के बाद बड़ी संख्या में कार्यकर्ता मोदी जी को सुनने आए और मोदी जी ने उनकी अपेक्षा के अनुरूप भाषण दिया और बहुत सारे आरोप भी लगाए। वो जो आरोप मोदी जी लगा रहे थे वो आरोप कोई नए नहीं थे। लगातार भाजपा कांग्रेस को और की सरकार को जो छत्तीसगढ़ में उसको एटीएम बता रही थी और ये आरोप पहले भी लगे हैं। यहाँ पर ईडी और इनकम टैक्स की जिस तरह से कार्रवाई हुई है और जिस तरह से बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया, जिसका जिक्र मोदी जी ने अपनी सभा में भी किया, वो भी यहाँ पर हो रही है। अब कांग्रेस इस पर जो बात कह रही, कांग्रेस के बहुत सारे नेता, चाहे मंच पे बैठने वाले टी एस सिंहदेव हो या बाकी नेता हो, वो भी अब इसका काउंटर जवाब दे रहे हैं। आज एक बड़ी घटना भी हुई कि जो गुजरात में कांग्रेस के बड़े नेता जो rahul gandhi हैं, जिनको पहले आ, सजा हुई थी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से, वो सजा के लिए जो अपील हुई थी हाई कोर्ट में, वो आज खारिज हो गई और जो उनकी दो साल की सजा और जो उनकी इसी कारण से जो उनकी संसद की सीट गई है, वो दोनों को लेकर भी आज दिन भर बहस रही और इसको लेकर भी कांग्रेस ने आज रायपुर में भी प्रदर्शन किया, पूरे देश में इसको लेकर बातचीत हो रही। एक प्रकार से जो चार राज्य हैं जहां पर चुनाव होने, चारों राज्यों के लिए आज भाजपा ने चुनाव प्रभारी घोषित कर दिए और एक प्रकार से जो चुनावी शंखनाद होता है वो चारों राज्यों में हो चुका है। पर भाजपा और नरेंद्र मोदी दोनों की बातचीत से यह समझ में आ रहा था कि राज्य की लड़ाई अपनी जगह है, पर कहीं ना कहीं लक्ष्य जो है लोकसभा चुनाव 2024 है, इसीलिए वो ये बोलना नहीं भूलते कि पटना में जो विपक्षी एकता की बैठक हुई थी उस पर भी हमला हुआ और राज्य सरकार के कामकाज को लेकर भी हमला किया गया। यहाँ पर आज छत्तीसगढ़ी महतारी का चित्र भी स्टेज पे लगा था। चूंकि भूपेश बघेल गांव, गरीब, किसान, यहाँ की संस्कृति उसको लेकर बातचीत करते हैं, तो जो स्थानीयता का पुट भूपेश बघेल अपनी पूरी राजनीति में देते हैं और जिस आर्थिक स्वावलंबन की बात वो करते हैं, नरेंद्र मोदी ने भी ये कहा कि ये जो कॉरिडोर खुलेंगे इससे छत्तीसगढ़ में एक विकास होगा। पर सवाल ये है कि जब रेल लाइन अंग्रेजों ने बिछाई थी तो वो रेल लाइन यात्रियों के लिए नहीं बिछाई थी, वो खनिज संपदा लेने बिछाई थी। ये जो रेल लाइन भी बिछी है, अगर ये रेल लाइन जा रही है या ये जो कॉरिडोर बन रहा है, ये कितना गरीबों के काम आएगा। जबकि खुद मोदी जी कह रहे हैं अपने भाषण में कि जहां पर नेचुरल संपदा है, जो प्राकृतिक संपदा है, जहां वहां से अब विकास होगा और विकास की गाड़ी वहां से बढ़ेगी। तो निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ में अपार खनिज संपदा है, वन संपदा है, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये जो कॉरिडोर है जो कि विशाखापट्टनम से रायपुर तक बनेगा, ये कॉरिडोर जो छः लाइन का बनने वाला है, सिक्स लाइन का, इस कॉरिडोर से बहुत सारा मार्ग जो सड़क मार्ग से विशाखापट्टनम पहुंचे और समुद्र मार्ग से कहीं कोई और ले जाए, तो चुनाव के साथ साथ हमको ये भी देखना पड़ेगा कि जिस डेवलपमेंट की बात हो रही है और जिस तरह की आज यहाँ पर घोषणाएं हुई है, वो क्या आम आदमी के पक्ष में होगी। आने वाले समय में पता चलेगा कि भाजपा जिस आक्रामक तरीके से चुनाव में जा रही है और जिसका शंखनाद दो दिन तक यहाँ अमित शाह रहे और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से यहाँ से भाषण दिया है, वो निश्चित रूप से भाजपा के कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाएगा। पर साथ ही ये है कि कांग्रेस के पास भी जवाब देने के लिए पर्याप्त समय है कि जो आरोप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगाए हैं, कांग्रेस उनसे किस तरह से निपटेगी। नमस्कार।